केंद्र की मोदी सरकार ने देश के जवानों के हित में बड़ा फैसला लिया है देश के लिए शहीद होने और युद्ध में 60 प्रतीशत से अधिक विकलांग होने पर जवानों के परियोनों को अब केंद्र सरकार 8 लाक रुपे की आर्थिक मदद देगी रक्षा मंत्राले ने शनिवार को आर्थिक मदद चार गुना बढ़ाने का अयलान किया रक्षा मंत्री रानात सिंग ने इस प्रस्ताव को मंजूरी दी है इससे पहले 2 लाक रुपे तक की मदद मिलती थी ये मदद पेंशन, समुहिक भीमा योजना, सेना कल्यान निधी और अनुग्रा राशी के अलावा होगा ये वेलफेर फंड रक्षा मंत्राले के एक्स सर्विश मैन वेलफेर विभाग के तहत होगा जिसकी स्थापना जुलाई 2017 में हुई थी, हालाकि इसे लागू साल 2016 अपरैल में किया गया था ये फंड चरिटेबल एंडावमेंट एक्ट 1890 के तहद बनाया गया था फंड के लिए साउथ ब्लॉक ब्रांच के सिंडिकेट बैंक में अकाउंट खुला गया था जिसका एकाउंट नंबर है 9055-2010165915 रक्षा मंत्री ने युद्ध हताहतों की सभी श्रीनी के परिवारों को दी जाने वाली आर्थिक सहायता दू लाख रुपे से बढ़ा कर आठ लाख रुपे करने की सैध्धान्तिक स्विक्रिती दी है इसके साथ ही पहली से मौझूद मौनिटरी ग्रांट में विभिन रैंक के ऑफिसर के लिए 45 लाख से 25 लाख रुपे और आर्मी ग्रूप इंशरन्स में 40 लाख से 75 लाख रुपे तक का प्रावधान है इससे पहले भी ग्रे मंतरी रहते हुए राधनात सिंग ने शहीदों और घायलों की मदद के लिए भारत के वीर फंड एप लाउंच किया था इससाइब के जरिये देश की सीमाओं और आंतरिक सुरक्षा में तैनात केंद्रिय साशास्त्र पुलिस बल और अर्ध सैनिक बलों के जबानों के परीजनों को आर्थिक मदद दे सकते हैं इससे किसी भी शहीद के परीजन के बैंक के खाते में साहई तारासी सीधे जमा की जा सकती है इसमें मदद की अधिक्तम सीमा 15 लाक रुपे तै की गई है ये सीमा पूरी होते ही उस शहीद के परीजनों की जानकारी वेबसाइट से खुद बखुद हट जाती है Bureau Report, भारत तक